सो, आज का हमारा टॉपिक है फैक्टर्स अफेक्टिंग कॉम्पैक्शन। कॉम्पैक्शन को कौन से फैक्टर हैं जो इफेक्ट करते हैं, तो जिनके कारण हमारी कॉम्पैक्शन अच्छी या बुरी हो सकती है। तो सबसे पहला कॉम्पैक्शन का फैक्टर है वाटर कंटेंट। जैसे कि हम कॉम्पैक्शन में स्टार्टिंग से ही पढ़ते आ रहे हैं कि जो वाटर कंटेंट होता है हमारा वो ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा होगा तो वाइट के इंक्रीज कर देगा तो डेंसिटी कम हो जाएगी, डेंसिटी कम होगी तो कॉम्पैक्शन कम होगी। वैसे ही अगर हमारी जो वाटर है वो अगर कम होगा तो वो क्या करेगा, वॉइड्स रह जाएंगे, हवा रह जाएगी, तो डेंसिटी उसके कारण भी कम हो सकती है। तो एक ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट है उतना ही हमारे पास पानी होना चाहिए, सो that कि मैक्सिमम डेंसिटी अटेन हो। मैक्सिमम डेंसिटी होगी तो हमारी मैक्सिमम कॉम्पैक्शन जनरेट हो सकती है। तो ये है पहला फैक्टर जो हमारी कॉम्पैक्शन को इफेक्ट करता है, that is water content. Next हमारे पास अमाउंट ऑफ कॉम्पैक्शन, कितनी कॉम्पैक्शन हम करते हैं। अब कोई सोइल है, सोइल के ऊपर हमने कॉम्पैक्टर या फिर कोई भी रोलर चलाया, तो रोलर कितनी बार चलाया, एक बार चलाया, दो बार चलाया, कितनी बार लोड दिया उसको, स्टैटिक लोड दे रहे हैं या फिर मूवमेंट का लोड है, कोई रोलर लोड है, किस टाइप का लोड दे रहे हैं उस पर डिपेंड करता है हमारी अमाउंट ऑफ कॉम्पैक्शन हमने कितनी की, दो बार की रोलर दिया, तीन बार रोलर दिया, कितनी बार लोड लगाया, तो उसके ऊपर भी हमारा कॉम्पैक्शन डिपेंड करती है। जितना ज़्यादा कॉम्पैक्शन करने की कोशिश करेंगे उतना ही अच्छा होगा। थर्ड है हमारे पास type of soil being compacted. अब सोइल कौन सी है, क्ले है, सैंड है, सिल्ट है या फिर कोर्स है, कौन सी सोइल है हमारे पास, तो कौन सी सोइल ज़्यादा कॉम्पैक्ट होती है वो भी हमें देखना है, उसी के हिसाब से हमारी सोइल कॉम्पैक्टेड होगी। फिर नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास एनर्जी, कॉम्पैक्टिव एनर्जी कितनी लगाई है। अगर तुमने कोई लोड लगाया तो कितना लोड लगाया, 500 न्यूटन लगाए हैं या फिर 600 न्यूटन है, कितना लोड है, 1100 है या फिर कितना लोड लगाया। जैसे जैसे तुम लोड का जो है हमारा लोड इंक्रीज करते जाओगे, एनर्जी जो ऊपर से लग रही है किसी के चीज़ के कारण, वैसे ही हमारा जो होगा कॉम्पैक्शन भी ज़्यादा होती जाएगी। Simple as it is. Method of compaction, अब कॉम्पैक्शन करने का तरीका वो हम देखते हैं आगे हमारे पास कितने टाइप के कॉम्पैक्शन के मेथड्स होते हैं। बेसिकली स्टैटिक मेथड होते हैं, नॉन स्टैटिक होते हैं, बेसिकली दो टाइप के होते हैं, ये नीडिंग मेथड होता है। तो ये काफ़ी टाइप के मेथड्स होते हैं जिनके कारण हमारी कॉम्पैक्शन डिपेंड करती है। और इंस्ट्रूमेंट कौन सा यूज़ कर रहे हैं, सबसे ज़रूरी इंस्ट्रूमेंट क्या यूज़ कर रहे हैं हम कॉम्पैक्शन के लिए, उसके ऊपर बहुत डिपेंड करती है हमारी कॉम्पैक्शन। लास्ट में आ जाता है एडमिक्सचर्स। एडमिक्सचर्स हम सोइल में अगर कॉम्पैक्ट करने के लिए क्या करते हैं कि बिटुमिन डाल देते हैं या सीमेंट डाल देते हैं या लाइम डाल देते हैं, ऐसा कोई भी एडमिक्सचर या फिर कोई भी एलिमेंट डालते हैं तो उसको एडमिक्सचर बोल रहे हैं, और उसके कारण हमारी जो सोइल होगी वो ज़्यादा कॉम्पैक्ट हो पाएगी as compare to simple soil. तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर हमारी कॉम्पैक्शन डिपेंड करती है और जिनको हमने स्टडी करना है।
तो सबसे पहले आता है वाटर कंटेंट। वाटर कंटेंट क्या कहता है कि जब हम सोइल में पानी डालते हैं, जैसे कि समझाया तुम्हें कि ना कम पानी होना चाहिए, लो मॉइस्चर होना चाहिए, ना ही ज़्यादा मॉइस्चर होना चाहिए। लो पे हमारी एयर वॉइड्स रह जाते हैं और ज़्यादा मॉइस्चर कर देंगे तो हमारे वॉइड्स इंक्रीज हो जाते हैं। तो इसलिए हमारी जो पानी होना चाहिए वो ऑप्टिमल मॉइस्चर कंटेंट होना चाहिए, तब भी जाके हम मैक्सिमम डेंसिटी अटेन कर पाएँगे। दैट is dry density होनी चाहिए हमारी, जितनी ड्राई डेंसिटी होती है सोइल की उतनी डेंसिटी या वॉल्यूम होनी चाहिए, तब भी अटेन कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिख भी रहा है हमें कि यहाँ से जैसे ही हमने पानी को इंक्रीज़ किया, यहाँ पर नीचे पानी कंटेंट, नीचे है वाटर कंटेंट और साइड पे डेंसिटी है। जैसे ही हमने इस साइड को जा रहे हैं तो पानी इंक्रीज़ कर रहे हैं, जैसे इंक्रीज़ किया तो डेंसिटी भी इंक्रीज़ हो रही है, ड्राई डेंसिटी यहाँ पर। तो एक टाइम आया जब हमारा ऑप्टिमल मॉइस्चर कंटेंट था तब हमारी डेंसिटी मैक्सिमम थी, और जैसे ही हम और पानी डालने की कोशिश की तो क्या हुआ, वॉइड्स इंक्रीज होते गए तो हमारी डेंसिटी भी डिक्रीज होती गई। तो इस तरह से कुछ हमारा पानी जो है वो इफेक्ट करता है कॉम्पैक्शन को। तो इसलिए ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट उतना ही पानी डालना चाहिए जितना ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट जनरेट कर सके। ठीक है, तो Soil टाइप, नेक्स्ट हमारे पास Soil टाइप, कौन सी सोइल है हमारे पास, शेप किस तरह की है सोइल की, सिल्ट है या क्ले है। क्ले है, क्ले को कॉम्पैक्ट करना आसान नहीं होता क्योंकि क्ले में हमारा जो है वो आ, कोई भी चीज़ अगर रखोगे तो उसको बहुत ही कॉम्पैक्ट करना पड़ेगा, लोड ज़्यादा देना पड़ेगा, ऐसे नहीं क्ले कॉम्पैक्ट होती है। ठीक है, ग्रेन्स होते हैं या फिर एग्रीगेट्स होते हैं, बड़े कोर्स सोइल है हमारे पास तो उनको कॉम्पैक्ट करना ज़्यादा कॉम्पैक्ट होती है क्योंकि उसमें स्पेस ज़्यादा होती है तो पास पास लाना आसान होता है एज़ कंपेयर टू छोटे पार्टिकल्स। तो इसलिए ये हमारी जो Soil टाइप है उसके ऊपर बहुत डिपेंड करती है हमारी कॉम्पैक्शन। तो हमें इसका टेस्ट पहले करना पड़ता है कि कौन सी सोइल है, उसके बाद हम फर्दर आगे प्रोसेस करते हैं। ठीक है, पुअरली ग्रेडेड है या फिर किस टाइप की Soil ग्रेड है तो उसके ऊपर ये चीज़ डिपेंड करती है। और Soil स्ट्रक्चर के ऊपर भी ये चीज़ डिपेंड करती है, हमारी Soil स्ट्रक्चर के ऊपर डिपेंड करती है हमारे स्ट्रक्चर जो है वो कैसे कॉम्पैक्ट होते हैं आपस में। ज़्यादा कॉम्पैक्ट होंगे तो अच्छी बात है, कम होंगे तो वो इनकी शेप के ऊपर डिपेंड करते हैं, ट्रायंगुलर है, रेपिजॉइडल है, किस टाइप की शेप है हमारे पार्टिकल्स की, इस चीज़ पे बहुत डिपेंड करते हैं। फिर हमारे पास कॉम्पैक्टिव एफर्ट की बात कर लेते हैं। अगर हम एफर्ट इंक्रीज कर देते हैं, क्या होता है कि यहाँ पर अगर डायग्राम को देखो, यहाँ पर एक डायग्राम, वही डायग्राम हमने बनाया हुआ है, हमारा कॉम्पैक्शन डायग्राम, कॉम्पैक्शन कर्व बनाई है। तो कहते हैं कि पहले हमने लो एफर्ट डाला, पहले सपोज कर लो तुमने लोड डाला फाइव किलो न्यूटन का, ठीक है, फाइव किलो न्यूटन का लोड डाला तो, तो पानी डालते गए कुछ इस तरह की कर्व बनी। फिर कहते हैं नेक्स्ट टाइम तुमने जो लोड डाला वो हमारा तो फिर कहते हैं जो नेक्स्ट टाइम लोड डाला वो हमारा अबाउट टेन किलो न्यूटन था। जब हमने टेन किलो न्यूटन का लोड डाला तो फिर से हमने कर्व बनाई। तो जब हमने कर्व बनाई तो हमने नोटिस किया हमारी कर्व जो थी वो लेफ़्ट को शिफ्ट कर गई। That is कि उसका ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट कम हो गया और उसकी जो डेंसिटी थी मैक्सिमम डेंसिटी पीक पे आती, वो भी इंक्रीज हो गई। तो जैसे ही हमने कॉम्पैक्शन का एफर्ट इंक्रीज किया, हमारी डेंसिटी भी इंक्रीज होगी और ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट कम हो गया। तो ये चीज़ हमने नोटिस की, ठीक है? तो इसी कारण से हमारा जो एफर्ट लगा रहे हैं, हम कितना लोड लगा रहे हैं, उसके ऊपर भी हमारी जो Soil है वो डिपेंड करती है। ठीक है, अब यहाँ पर इन्होंने कॉम्पैक्शन के एफर्ट के बारे में ही बताया। कहते हैं लैब में जब हम coarse grain soil coarse grain और फाइन ग्रेन को करने के दो अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। अगर कोर्स ग्रेन को करना है तो सिंपल वाइब्रेटिंग हैमर से तुम कर दो लैब में तो तुम्हारी कॉम्पैक्शन हो जाएगी। ठीक है, अगर फाइन ग्रेन को करना है तो तुम्हें फॉलिंग वेट एक हैमर लेना है, हैमर को ऊपर से नीचे तक गिराना है तो उस टाइप के लोड हमें यहाँ पर प्रोवाइड करना पड़ेगा। या फिर नीडिंग कॉम्पैक्टर्स होते हैं वो यूज़ कर सकते हैं, या फिर स्टैटिक लोड हम लगा सकते हैं हमारे फाइन ग्रेन Soil में। ठीक है, अब कहते हैं कि अगर तुम यही काम फील्ड में करना चाहो, अगर फील्ड में तुम कॉम्पैक्शन करोगे तो कोर्स ग्रेन्स के लिए हमारे पास वाइब्रेटर कौन से होते हैं, हैंड ऑपरेटेड वाइब्रेटर प्लेट्स होती हैं, मोटराइज वाइब्रेटर रोलर्स होते हैं, रबर टायर्ड इक्विपमेंट होते हैं, फ्री फॉलिंग वेट होता है डायनेमिक कॉम्पैक्शन के कारण। तो इस तरह के हमारे पास इंस्ट्रूमेंट होते हैं वाइब्रेशन के जो फील्ड में यूज होते हैं फॉर कोर्स ग्रेन। जब हम फाइन ग्रेन की बात कर लें तो नीडिंग होती है यहाँ पर, ठीक है, उसमें हैंड ऑपरेटेड टेम्पर्स होते हैं जो कि हमने देखे होंगे नॉर्मली हमारे जो फ्लोर है, फ्लोर की जो बेस बनाने में काम आते हैं। तो फिर शीप फुट रोलर्स होते हैं, रबर टायर्ड रोलर्स होते हैं, सिंपल रोलर्स होते हैं। तो इस तरह के रोलर्स जो होते हैं हमारे फील्ड में काम आते हैं फाइन ग्रेन Soil के आ, करने के लिए कॉम्पैक्शन। ठीक है, अब यहाँ पर हमारे पास नेक्स्ट आ जाती है लैब में कॉम्पैक्शन हम कैसे करेंगे। तो बेसिकली इसमें क्या है, हमारे पास दो टाइप के मेथड होते हैं। एक है standard proctor test, S standard proctor test होता है, एक एसपीटी होता है स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट। पर यहाँ पर पेनिट्रेशन नहीं, एसपीटी का मतलब है स्टैंडर्ड proctor test जब हम कॉम्पैक्शन की बात करते हैं। एक है Modified proctor test. ठीक है, तो स्टैंडर्ड proctor test क्या है हमारा, ये सिंपल रोड, सिंपल बिल्डिंग्स की फाउंडेशन के लिए जब हम कॉम्पैक्शन करते हैं, उसकी Soil को लाते हैं, उसको टेस्ट करते हैं, उसका कर्व बनाते हैं, उसकी देखते हैं कितना लोड है या फिर कितना वो बेयर कर सकता है और कितनी कॉम्पैक्शन है और उसका मॉइस्चर कंटेंट कितना पानी हम डालें हमारी Soil पे, सो that वो मैक्सिमम डेंसिटी ऑब्टेन कर सके। तो ये है स्टैंडर्ड proctor test नॉर्मल चीज़ों के लिए। पर जब कहते हैं कि हम हाईवे या फिर कह लो एयरपोर्ट के रनवेज, जब उनको डिज़ाइन करने लगे स्टैंडर्ड proctor test की मदद से, तो क्या हुआ कि वो दब गए या फिर इतना लोड वो कैरी ही नहीं कर पाए।
तो उसके लिए हमने क्या किया, यहाँ पर स्टैंडर्ड proctor की जगह एक Modified proctor test बनाया, जिसमें मॉडिफाई जैसे नाम ही इसका बता रहा है कि मॉडिफाई किया, हमने लोड ज़्यादा लगाया, ज़्यादा लोड लगा के ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट निकालने की कोशिश की और उस ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट पे हमने हाईवेज और रनवेज जो होते हैं, हाईवे रनवेज जो होते हैं एयरवे के, उनको डिज़ाइन किया और उनको किया और वो हो भी पाया। ये ऑलमोस्ट ये Modified proctor test है, ये वर्ल्ड वॉर टू में काम आया था जब एयरप्लेन को लैंड करवाना था तो क्या होता था वहाँ पर जो मिट्टी होती थी या फिर जो भी सड़क होती थी वो रेजिस्ट मतलब रेजिस्ट नहीं कर पाती थी या फिर बैठ जाती थी या फिर वो टेयर कर देते थे एयरप्लेन्स उसके जो रोड रनवे था। तो इसलिए वहाँ पर उन्होंने Modified proctor test तब बनाया था कि वहाँ पर लोड ज़्यादा लग सके। तो यहाँ पर लोड ज़्यादा होता है, इसमें लोड कम होता है और कुछ और भी चीज़ें होती हैं, let's see वो हम जब लैब टेस्ट करते हैं तो यहीं पर आज देखते हैं कि लैब टेस्ट में क्या क्या है, कैसे कैसे। तो पहले हम स्टैंडर्ड proctor देखेंगे, फिर Modified में जाएंगे। दोनों सेम है, बस लोड का डिफरेंस है या फिर आ, कुछ चीज़ों का डिफरेंस है जो हम स्टडी करेंगे। तो कहते हैं कि Soil के लिए हमारे पास क्या स्टैंडर्ड proctor test में सिंपल एक Soil लेना, एक मोल्ड होता है हमारे पास, एक हैमर होता है और ड्रॉप हैमर की हाइट होती है। हैमर का वेट होता है 2.5 kg, Soil का जो मोल्ड होता है वो होता है 100 cc, that is 100 centimetre cube, sorry thousand centimetre cube, और हैमर ड्रॉप करने की हाइट होती है 300। तो ये हमारे proctor test में ये इक्विपमेंट होते हैं और इनका ये वेट और ये हाइट से हमने ड्रॉप करना होता है। तो let's see हमारे पास इक्विपमेंट देखते हैं कहाँ पर इन्होंने क्या दिया हुआ है। ये रहा हमारा इक्विपमेंट। तो ये हमारा प्रॉपर इक्विपमेंट है हमारे किसके लिए, स्टैंडर्ड proctor test के लिए। यहाँ पर अगर देखोगे ध्यान से तो ये जो है यहाँ में दिख रहा है ये बड़े बड़े, ये है हैमर्स, ये दोनों हैमर है। ये अगर तुम्हें मोल्ड दिख रहा होगा तो ये मोल्ड है। मोल्ड दो टाइप के हैं, ये स्टैंडर्ड proctor test के लिए और ये वाला Modified proctor test के लिए। ये आ, हमारे पास और भी काफ़ी चीज़ें यहाँ पर फनल्स वगैरह, हमें मॉइस्चर कंटेंट निकालना पड़ता है तो उनके लिए यूज़ होती है। बेसिकली दो चीज़ें यहाँ पर, हैमर और मोल्ड, ये दो चीज़ें हमें आगे काम आएगी। तो Modified और स्टैंडर्ड दोनों के लिए हमारे पास है। तो आगे बढ़ते हैं, हमारे पास देखते हैं। तो इस तरह से कुछ होता है हमारे पास सेटअप। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पर जैसे तुम्हें दिख ही रहे हैं, ये है हमारे पास मोल्ड। मोल्ड की हाइट जो होती है, ये नीचे वाला पार्ट होता है इसका, मोल्ड की हाइट है 116.4, इसका डायमीटर है 101.101.6 mm। तो ये हमारा मोल्ड होता है। इसके ऊपर ये जो चीज़ लगी होती है इसको कॉलर बोलते हैं। ये इसके ऊपर लगाते हैं सो that कि हमारी जो Soil है यहाँ तक फिल हो जाए और जब हम इसको उठाते हैं तो उसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर सकें Soil को। अगर हमने जब ये टेस्ट करना है इस तब तो ये कॉलर रिमूव कर देते हैं और इसका नाम कॉलर है। इसके डाया भी वही होता है 114 mm का इसका आउटर टू आउटर डाया है। ठीक है, ये मोल्ड है हमारा। फिर आता है हमारा हैमर। हैमर ऊपर से जैसे कि देख ही रहे, इसका डाया कम होता है, नीचे से ज़्यादा होता है। इसका डाया हैमर का 50.8 इसका वेट जो होगा जैसे बताया 2.5 केजी। हाइट इसकी 305 mm होती है, ठीक है। साइड पे स्लीव्स होती हैं डिफरेंट टाइप्स, कुछ इस तरह से हमारी लैब में ये इस टाइप का हैमर साइड पे जो दिख रहा है ये पड़ा हुआ है, ठीक है। इसको स्लीव्स बोलते हैं, साइड पे ये जो है इसके सर्कुलर शेप में, और ये रैम, इसको रैम बोला गया है, ठीक है। तो इसकी ये स्पेसिफिकेशन होती है और ये 2.5 केजी का होता है। कुछ इस तरह से सेटअप हमें दिखेगा लैब में अगर हम जाएंगे। अब आगे दे, देखते हैं ये प्रोसेस हमें करना क्या है और कैसे करना है। तो सिंपल सा प्रोसेस है, इसमें क्या करना है, जिस भी चीज़ का हमें टेस्ट करना है, सपोज करो मुझे एक हाईवे या फिर एक ठोस सड़क बनानी है, तो मुझे क्या करना है, वहाँ पर पहले सोइल का सैंपल लेके आऊँगा। अनडिस्टर्ब सैंपल होता है तो मुझे वहीं से सैंपल सोइल लेके आनी है। सोइल लेके आने के बाद मुझे क्या करना है, पहली लेयर डालनी है। इसमें एक लेयर सोइल की डाली, ठीक है। उसके बाद मुझे ये हैमर यूज़ करना है और with the help of this hammer मुझे इसके ऊपर 25 ब्लोज देने हैं from the height of 305 mm। 300 या फिर 300 mm हमारा लगभग एक फीट के आसपास होता है। तो एक फीट की हाइट हाइट से हमें 24 बार हैमर को ड्रॉप करना है इस सोइल के ऊपर। जब ये कॉम्पैक्ट हो जाएगी फिर हमें अगेन सोइल डालनी है जो हम लेके आए थे। सोइल डालने के बाद फिर से मुझे हैमर की मदद से इसके ऊपर 25 ब्लोज देने हैं from the height of 305 mm, that is one feet की हाइट से हम इसको ड्रॉप करेंगे 25 बार सो that कि ये बैठ जाए। फिर हम तीसरी लेयर डालेंगे। जब इसके ऊपर तीसरी लेयर ऑफ सॉइल डालेंगे, थर्ड लेयर ऑफ सॉइल, तो फिर से हम हैमर डालेंगे, 25 ब्लोज देंगे, 305 की हाइट से इसको गिराएंगे और इसको कॉम्पैक्ट कर देंगे। ये सब करने के बाद हमारा सैंपल रेडी हो जाएगा। तो पहले हमें इसका वेट वगैरह लेना होता है, फॉर the formula हमें दिया जाएगा, तो फॉर्मूला में हमने इसका वेट और डेंसिटी वगैरह निकालनी है। फिर इसकी सोइल का सैंपल लेके हमें इसका मॉइस्चर कंटेंट भी, ड्राई डेंसिटी भी निकालनी है, मॉइस्चर कंटेंट भी निकालना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम निकालेंगे with the help of this, और यहाँ से हम फिर फर्दर इसकी ड्राई डेंसिटी और that is water content निकाल सकते हैं। हाँ, एक चीज़ मैं बताना भूल गया तुम्हें, जब हम सोइल सैंपल लेके आते हैं फील्ड से तो उसमें हम एक मॉइस्चर कंटेंट पानी डालते हैं। ये अगर सोइल है हमारे तो उसमें हम क्या करते हैं कि पानी डालते हैं। पानी कितना डालेंगे, ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट होता है, कुछ कम। अगर ये मेरे पास ग्राफ बनाना तो सबसे पहले मैं कुछ फाइव एम एल यहाँ पर अगर फाइव की वैल्यू है तो मैं फाइव एम एल पानी डालूँगा। फिर नेक्स्ट बार फिर से मैं एक्सपेरिमेंट रिपीट करूँगा तो टेन एम एल पानी डालूँगा। फिर मैं फिफ्टीन एम एल पानी डालूँगा, फिर मैं इसके बीच में ट्वेंटी एम एल पानी डालूँगा। तो इस तरह से मैं पानी इसमें एडअप करता जाता हूँ जो Soil सैंपल लेके आया हूँ और इसमें मोल्ड में बार बार उस स्टेप को, प्रोसीजर को रिपीट करता जाता हूँ। तो उससे क्या होता है, मेरे पास पानी की अमाउंट आ जाती है, प्लस मेरी जो ड्राई डेंसिटी होती है साइड की लेयर्स की, वो मैं फाइंड आउट कर देता हूँ with the help of formula. तो उससे क्या होगा कि मेरे पास एक कर्व बननी स्टार्ट हो जाएगी डिफरेंट डिफरेंट, जब मैं वाटर वाटर लेके ड्राई डेंसिटी निकालूँगा तो जो कर्व बनेगी मेरी वो कॉम्पैक्शन कर्व हो जाएगी और वहीं से हमें इसकी मैक्सिमम डेंसिटी पता चल जाएगी। तो ये बेसिक प्रोसीजर होता है इस एक्सपेरिमेंट का। सिंपल सा है, पानी इसमें डालना, मॉइस्चर कंटेंट हमें पता चल जाता है, प्लस इसमें अंदर क्या कहते हैं हमारा ड्राई डेंसिटी हमें with the help of formula निकालनी पड़ती है। ठीक है, तो इस प्रोसीजर से हम ये स्टैंडर्ड proctor test करते हैं और एक कर्व बनाते हैं। अब कहते हैं कि जब हम हैमर ड्रॉप करते हैं तो उसका कुछ पैटर्न इस तरह से होना चाहिए, कुछ इस तरह से कि पूरी की पूरी आ, हमारी Soil की सरफेस के ऊपर हैमर ड्रॉप हो, ऐसा नहीं कि एक ही जगह पे हैमर मारते रहो, ट्वेंटी फाइव ब्लोज देने होते हैं तो हर जगह पे ड्रॉप होना चाहिए। ठीक है, यही चीज़ उन्होंने रिपीट किया कि थ्री लेयर्स में डालोगे इसको, थ्री हंड्रेड फाइव की हाइट से टू पॉइंट फाइव के जी के ट्वेंटी फाइव ब्लोज देने हैं तीन बार लेयर डालने पे। तो यहीं से ये फॉर्मूला जैसे हमें ड्राई डेंसिटी का पता है, that is equals to density divide by one plus water content. Water content उसका हम मॉइस्चर कंटेंट की हेल्प से जो हमने एक्सपेरिमेंट पहला किया हुआ है उसमें हेल्प से हम ये फाइंड आउट कर सकते हैं वाटर कंटेंट, और ड्राई डेंसिटी भी, सॉरी सिंपल डेंसिटी भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं वेट और वॉल्यूम की मदद से, क्योंकि हमारे पास 100 सीसी की वॉल्यूम है तो हमें सिर्फ उसका वेट मेजर करना है, वेट कितना है, तो वेट बाय वॉल्यूम हमारे पास डेंसिटी आ जाएगी। वाटर कंटेंट हम मॉइस्चर कंटेंट की हेल्प से ओवन में डाल के निकाल लेंगे और यहाँ से हमारी ड्राई डेंसिटी आ जाएगी। तो ड्राई डेंसिटी आ गई, वाटर कंटेंट आ गया, तो हमारा क्या बन जाएगा, कॉम्पैक्शन कर्व कुछ इस तरह से हम बना सकते हैं। तो ये स्टैंडर्ड proctor की कॉम्पैक्शन कर्व बनेगी जिसमें ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट और ड्राई डेंसिटी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, तो कुछ इस तरह से जितनी बार रिपीट करना होता है इस स्टेप को, काफ़ी बार रिपीट करके फिर आता है हमारे पास वैल्यूज। तो जैसे कि बताया, फिर आता है हमारा नेक्स्ट Modified proctor test. कहते हैं यही टेस्ट जब हमने अप्लाई किया एयरपोर्ट या फिर हाईवेज के लिए तो वहाँ पर ये फेल हो गया, हमारी मिट्टी धंसनी स्टार्ट हो गई। कई जगह पे देखा होगा मिट्टी नीचे बैठ जाती है, उसका यही कारण होता है कि उसका बेस जो प्रॉपरली प्रिपेयर्ड नहीं होता। तो Modified proctor test में क्या कहते हैं कि उसमें भी सेम चीज़ करनी होती है, पर इक्का दुक्का चीज़ जो एक दो चीज़ें होती हैं वो चेंज होती हैं। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर हम देखते हैं, जैसे कि हमें यहाँ पर दिखाया, लास्ट टाइम हमने क्या किया था, हमने थ्री लेयर्स डाली थी, इसमें फाइव लेयर्स होती हैं। लास्ट टाइम हैमर का वेट कितना था, it was about 2.5 KG। यहाँ पर हैमर का वेट होता है 4.54 केजी। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछ लेते हैं, इसकी स्पेसिफिकेशन, इनके इक्विपमेंट्स के वेट वगैरह पूछ लेते हैं, हाइट पूछ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर ड्रॉप हाइट होती है 45.72 सेंटीमीटर और यहाँ फिर कह ले 457.2 सेंटीमीटर। लास्ट टाइम 300 सेंटीमीटर थी, ठीक है। ऑब्वियसली इसमें वेट इंक्रीज कर दिया हमने और इसकी हाइट भी इंक्रीज कर दी, it means कि उसकी कॉम्पैक्शन भी ज़्यादा होगी और ज़्यादा अच्छे से हम ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट या फिर ड्राई डेंसिटी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इस तरह से Modified proctor test को हम प्रोसीड करेंगे। इसमें भी वही पैटर्न होता है। इसमें क्या करना है हमें कि इसमें तीन लेयर में डालना है। सबसे पहले हमने लेयर डालेंगे, लेयर डालने के बाद हमने क्या करना है, ऊपर से हैमर लेना है जो कि फोर पॉइंट फाइव न्यूटन का है, यहाँ पर फोर्टी फोर लिखा है, फोर पॉइंट फोर फाइव न्यूटन का हमारे पास हैमर होगा। उसको ड्रॉप करना है फोर, अबाउट फोर्टी फाइव, फोर फिफ्टी की एम एम की हाइट से, और ड्रॉप करने के बाद ट्वेंटी फाइव ब्लोज देने हैं। उसी तरह से फिर सेकंड लेयर डालेंगे, उसको भी ट्वेंटी फाइव ब्लोज देने, फिर थर्ड लेयर, फिर फोर्थ लेयर, फिर फिफ्थ लेयर। फिफ्थ लेयर के बाद हम इसका वेट देखेंगे, वॉल्यूम हमें पता है हंड्रेड सी सी होगी, वेट बाय वॉल्यूम डेंसिटी आ जाएगी, और पानी तो हमें पता ही है हमने कितना डाला था। तो उस हिसाब से हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यूज़ बार बार रिपीट करेंगे और आंसर निकालेंगे और एक ग्राफ बना लेंगे, that is compaction curve. अभी अगर हम Soil को देखेंगे, उस सेम Soil का हम टेस्ट लेंगे तो हमें कुछ डिफरेंस देखने को मिलेगा। जब हम स्टैंडर्ड proctor test करेंगे तो हमारी ड्राई डेंसिटी भी कम होगी और मॉइस्चर कंटेंट भी कम। जब हम इसको Modified में डालेंगे तो ऑब्वियसली इसका वेट और एफर्ट हमने इंक्रीज किया तो इसकी ड्राई डेंसिटी भी इंक्रीज होगी और मॉइस्चर कंटेंट हो गया कम। तो ये डिफरेंस है हमारा modified and standard proctor test में। तो ये दोनों टेस्ट हमने लैब में परफॉर्म करने, ठीक है। ये डिफरेंस यहाँ पर इन्होंने समरी में दिया हुआ है, डिफरेंस क्या है। जैसे कि मोल्ड साइज हमें पता है कि दोनों का ऑलमोस्ट सेम होता है, that is thousand C C. यहाँ पर मोल्ड साइज इन्होंने nine forty three point three C C दिया हुआ है, जो कि इनर का वॉल्यूम है। हाइट ऑफ ड्रॉप देखेंगे तो यहाँ पर 304.8 mm है, यहाँ पर 457.2 mm है। हैमर का जो वेट है वो twenty four point, twenty four point four newton, newton है, यहाँ पर हैमर का जो वेट है वो 44.5 न्यूटन है। लेयर्स यहाँ पर 3 डाली थी स्टैंडर्ड proctor में, Modified में 5 लेयर्स डाली हैं। ब्लोज 25 दोनों में दिए जाएँगे। यहाँ पर जो एनर्जी जनरेट हुई वो 591.3 किलो न्यूटन पर किलो न्यूटन मीटर पर एम एम क्यूब हुई, और यहाँ पर जो एनर्जी जनरेट हुई वो 2696 kilo newton metre पर metre cube, that is about लगा लो 4 टाइम्स ज़्यादा यहाँ पर एनर्जी जनरेट हो रही है हमारे Modified proctor test में। तो इतनी ज़्यादा कॉम्पैक्शन होगी हमारी जो होगा टेस्ट में, ठीक है। तो नेक्स्ट हम क्लास में इसका स्टडी करेंगे कि हमारे जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं, उनको स्टडी करेंगे। ठीक है, उसके बाद हमारी कॉम्पैक्शन खत्म हो जाएगी।